फुटबोलर लियो मेसी जो आज स्पेनिस कलब बार्सेलोना और आर्जेंटीना राष्टर दोनों टीमों के कपतान है मेसी सिर्फ बार्सेलोना ही नहीं बलकि पूरी दुनिया की जानी पहचानी हस्ती है उनकी खेल का जादू पूरी दुनिया पर चला है और चलता रहेगा तो जाहिर सी बात है कि मैसी एक सांदार जगा पे सांदार घर में रहते होंगे मैसी बेलमार नाम के एक छोटे से इलाके में रहते है जो बारसेलोना का सबसे महंगे एरिया में से एक है एक आलिसान घर की जो जरूरते होती है वो सब मैसी के घर में मौजूद है मैसी का घर जहां मौजूद है वहाँ इन्वाइरमेंट रेस्ट्रिक्शन है मतलब की वहाँ से प्लेन के गुजरने पर बैन है बारसेलोना जो 25 किलोमीटर के जंगल के अंदर है स्पेनिस परियावरण सेत्र के तहट जंगल में जरूरी वनस्पती और बहुत सारे जीव रहते है मैसी के घर से ठीक 16 किलोमीटर की दूरी पे स्पेनिस का एक एरपोर्ट है और मान लो कि अगर एरपोर्ट से प्लेन टेक अफ करके बारसेलोना के जंगल से गुजरेगा तो जाहिर सी बात है कि प्लेन बहुत नीचे होगा और प्लेन की आवाज बहुत ज्यादा होगी जिसके चलते वनस्पती और वहां रहने वाले जीवों को काफी नुकसान हो सकता है तो इसके चलते स्पेनिस की गवर्मेंट ने बारसेलोना के जंगल से प्लेन जाने पर रेस्ट्रिक्शन लगाया हुआ है और लियो मेसी भी इसका समर्थन करते है क्योंकि वो भी पर्यावरन की सुरक्सा के लिए काफी उम्दा काम किया करते है दरसल ये मेसी के घर के कारण नहीं बलकि बारसेलोना के जंगल के कारण है क्योंकि अगर बार्सेलोना के जंगल से प्लेन गुजरेगा तो बहुत सारे नुकसान होंगे और बार्सेलोना के जंगल के अंदर ही मैसी का घर मुझूद है तो इसलिए ऐसा माना गया है कि मैसी के घर से प्लेन नहीं गुजरता जबकि ऐसा नहीं है बार्सेलोना के जंगल से ही फ्लेन के गुजरने पर मनाई है आपको ये फेक्ट जानके कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो को लाइक करके चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पे जरूर कर देना थैंक यू सो मुझ पर वच्छिंग वीडियो